हमने एक्सेल के अंदर होम, इंसर्ट, पेज लेआउट खत्म कर चुके हैं, फार्मूला स्टार्ट है। मतलब आप हमने शॉर्टकट हैंडलिंग समझ में आ गया, हमने फॉर्मेटिंग समझ लिया, डेटा हैंडलिंग सीख लिया, डेटा एनालिसिस सीख लिया, डेटा रिप्रेजेंटेशन सीख लिया। अब बारी आती है कैलकुलेशंस की कि डेटा के अंदर हम कैलकुलेशन किस तरीके से करेंगे। मतलब कि एक्सेल का जो हमारे जो मैथमेटिकल ये है ऑपरेटर है, उसको किस तरीके से यूज करोगे आप। आज का टॉपिक ये है हमारे पास। तो mathematical operator plus, divide, multiply, subtract and power, ये पांच आपके पास एक्सेल के अंदर मैथमेटिकल ऑपरेटर हैं। इसको आप किसी बिना फॉर्मूले का किस तरीके से यूज करोगे, ये आपका आज का टॉपिक है। मतलब कि कोई फॉर्मूला नहीं है, मतलब कि कोई फॉर्मूला यूज नहीं करना है इसमें, बिना फॉर्मूला यूज किए हुए हर तरह की कैलकुलेशंस को किस तरीके से आप करोगे। जो काम आप नोटपैड पे कर सकते हो उस काम को आप एक्सेल पे कैसे करोगे। इन फ्यूचर में हम आपको बहुत सारे फॉर्मूले सिखाएंगे, लेकिन कुछ ऐसी चीज भी होगी जिसके लिए फॉर्मूला बना ही नहीं होगा। खाए तो आपको VBA में प्रोग्राम करके बनाना पड़ेगा या फिर मैथमेटिकल ऑपरेटर्स यूज करना पड़ेगा। तो इसके कुछ एग्जाम्पल आज मैं बताऊंगा जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह की कैलकुलेशंस की मैं बात कर रहा हूं। चलिए बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रोथ की। ग्रोथ का मान लो कि मेरे पास क्वार्टर वन इक्वल टू फोर हंड्रेड है and quarter two equal to four thirty five है। तो हमें ग्रोथ निकालना है कि ग्रोथ का परसेंटेज क्या है, कितना परसेंट हमने ग्रोथ किया, ठीक है। तो ग्रोथ निकालने का ये क्या है, मतलब कि फॉर्मूला क्या, अगर मुझे नोटपैड पे अगर निकालना हो बिना एक्सेल या कंप्यूटर यूज किए हुए तो हम कैसे निकालेंगे? हम निकालेंगे कि quarter two minus quarter one divide by quarter one and multiply by hundred. Mathematical concept यही कहता है। तो चलिए इस मैथमेटिकल कंसेप्ट को हम एक्सेल में यूज करते हैं। Quarter one and quarter two. Quarter one हमारा फोर हंड्रेड है, क्वार्टर टू हमारा फोर थर्टी फाइव है।
तो मुझे यहाँ पे ग्रोथ निकालना है। अब ग्रोथ क्या कहता है कि क्वार्टर टू मल्टी क्या बोलते हैं, minus by quarter one divide by quarter one multiply by hundred. ये है। सबसे पहले कि परसेंट मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड हम यहाँ पे क्यों लिखते हैं, परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए। एक्सेल पे अगर एक्सेल की बात करें तो एक्सेल में जैसे हम यहाँ पे टेन, मान लीजिए कि जीरो पॉइंट वन जीरो हमारा रिजल्ट आया है, इस पे हम परसेंटेज का सैम्पल पे क्लिक करते हैं, ऑटोमेटिकली यहाँ मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड हो जाता है। इसलिए यहाँ पे मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। दूसरा, इसमें आपको बोर्ड मास मेथड यूज करने पड़ेंगे। क्यों, देखिए बताता हूं आपको। फॉर्मूला के स्टेप के बारे में जानना है कि आपका फॉर्मूला किस स्टेप से वर्क कर रहा है, तो फॉर्मूला रोटिंग में आपको यहाँ पे एवलेट फॉर्मूला दिखता है। एवलेट फॉर्मूले पे आइए और स्टेप बाय स्टेप आप यहाँ पे एवलेट कीजिए। 435, four, four hundred and four hundred। अब क्या कर रहा है कि 400 को 400 से डिवाइड कर रहा है, देन माइनस कर रहा है। गलत है। हमें क्या करना है, हमें पहले 435 से 400 को माइनस करना है, तो इसलिए हम यहाँ पे ब्रैकेट्स का यूज करेंगे। आज के टॉपिक से आपको ये भी पता चलेगा कि किस तरीके से आप ब्रैकेट यूज करोगे, क्योंकि आगे चल के जब आप नेस्टेड फार्मूला करोगे तो आपको ब्रैकेट का काफी यूज करना पड़ेगा। अब इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो इसको हम परसेंटेज पे क्लिक करेंगे और परसेंटेज में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। इसी तरीके से अगर मुझे परसेंटेज निकालना है, जैसे मान लो कि किसी का ग्रेड अगर हम बात करें कि किसी का 900 का पेपर था, ये हालांकि हम लोग बहुत निकालते थे, इसमें मुझे 435 मिले हैं, इतना बुरा तो मिलता नहीं था, फिर भी लिख देते हैं। तो हमने कितना परसेंट अचीव किया, तो मैथमेटिकल कंसेप्ट के जरिए हम लोग क्या करते थे, हम करते थे 900, नहीं 900 नहीं होता है, माफ कीजिएगा गलत है, 435 multiply divide by 900 multiply by 100, ये होता था। हम जैसे कि बात कर चुके हैं एक्सेल में अगर मुझे करना हो तो एक्सेल में मल्टीप्लाई बाई 100 नहीं होगा, सिंपल सा हम करेंगे 435 divide by 900, achieve divide by from the achiever achievement. क्यों 9 से हो करेगा, हाँ? नहीं से करेंगे क्यों? हमने आपको क्या बोला, एक्सेल के अंदर में परसेंटेज का कंसेप्ट नहीं फॉलो होता है, क्योंकि इस पर क्लिक करते हैं मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड ऑटोमेटिक हो जाता है, ठीक है ना, याद रखिएगा। इसलिए चीज मैंने आपको बताया। दूसरा कि अगर मेरा मान लीजिए कि टेन थाउजेंड है, इसमें से मुझे thirty nine point three zero percent आया है, तो मुझे पता करना है कि टेन थाउजेंड का thirty nine point three three zero क्या होगा। तो अगर हम मैथमेटिकल कंसेप्ट की बात करें तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम यहाँ पे करेंगे ten thousand multiply by three nine point three zero divide by hundred. तो जैसे कि मैंने बताया कि हम परसेंटेज में मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड भी नहीं करते हैं, तो यहाँ पे हम डिवाइड भी हंड्रेड नहीं करेंगे। टेन थाउजेंड और यहाँ पे लिखा मैंने thirty nine point three zero percent. जैसे आपने परसेंटेज का सिंबल लगाया, ये automatic by divide by hundred हो गया। अगर आप इसको चेक करना चाहते हो तो इसको आप जनरल फॉर्मेट में ले आके चेक कर सकते हो, ठीक है। तो आपको जस्ट क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो इस चीज का ध्यान रखिएगा। परसेंटेज में बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, इसलिए मैंने आपको क्लियर कर दिया। दूसरा होता है कि मान लीजिए कि मुझे परसेंटेज लिखना है, यहाँ पे मैंने गलती से डाल दिया, मुझे इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना था। जैसे मैं इसमें परसेंटेज में क्लिक करूंगा, ये मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करेगा, और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करने के बाद क्या हो जाएगा, ये इस तरह की परसेंटेज में कन्वर्ट हो जाएगा, जो कि गलत है। तो उसके लिए आपको टाइप करते समय ही आपको 89% इस तरीके से लिखना होता था। तो जब भी आप परसेंटेज में लिखना हो तो परसेंटेज पहले से कर दो, या फिर उसको परसेंटेज के फॉर्मेट पे पहले कन्वर्ट कर दो, देन सिंपल लिखो तो आपको अपने आप लगा आ जाएगा। लेकिन आपने गलती कर चुके हैं कि आप टाइप कर चुके हो बिना परसेंटेज में कन्वर्ट किए हुए और बिना परसेंटेज का सिंबल लगाए हुए, तो उसके लिए आपके पास एक ही रीजन बचता है, पेस्ट स्पेशल करने कि कॉपी करो, हंड्रेड लिख के सिलेक्ट करो, sorry, right click, paste special, इसमें आपको डिवाइड बाय हंड्रेड और फिर इस पे परसेंटेज का सिंबल अप्लाई करो।
ठीक है, इस मेथड को यूज कर सकते हो आप। अब आइए कुछ एक्सेल के जो मैथमेटिकल फॉर्मूला है उस फॉर्मूले को हम कैसे सॉल्व करेंगे। जैसे कंपाउंड इंटरेस्ट की बात आती है तो कंपाउंड इंटरेस्ट कैसे करते हैं हम लोग। मान लीजिए कि प्रिंसिपल हमारा 5000 है, रेट हमारा 13% है, टाइम हमारा 5 ईयर है, माफ कीजिएगा 5 ईयर है, ठीक है ना, और एन हमारा 12 है। एन क्या होता है? Number of payment per year, ठीक है। अब मुझे इस पे कंपाउंड इंटरेस्ट में चक्रवृद्धि ब्याज हमें पता करना है। तो चक्रवृद्धि ब्याज के लिए हम लोग फॉर्मूला क्या लिखते थे? नाइन एट्थ क्लास के अंदर में आता था चैप्टर, पता नहीं हम लोग तो एट्थ क्लास में पढ़े, आप लोग कब कब पढ़े हैं ये मुझे पता नहीं। इसका कंसेप्ट ये होता था कि P into one plus R, वो आपका सिंपल इंटरेस्ट था, 1 plus R divide by 100 नहीं होता था, N यहाँ पे डिवाइड बाई 100 होता था, ठीक है। इसके ऊपर होता था हमारा T multiply by N, time multiply by N, time in month भी कर सकते थे आप, ठीक है। अब इसी कंसेप्ट को मैं एक्सेल में फॉलो करता हूँ। अब प्रॉब्लम इतना लंबा कैलकुलेशन करना है तो एक सेल में तो मुश्किल हो सकता है, थोड़ा सा ब्रैकेट व्रैकेट का प्रॉब्लम हो सकती है, तो हम इसको वन बाय वन करते हैं। पहले हम क्या करते हैं, इसकी कैलकुलेशन, देन इसकी कैलकुलेशन, देन इन दोनों की कैलकुलेशन, देन फिर वापस इन सब, इन सबों की कैलकुलेशन। तो हम करते हैं यहाँ पे 1 प्लस आर, आर मतलब अब डिवाइड बाई 100 करने की जरूरत नहीं कि ऑलरेडी परसेंटेज में है, इसको करेंगे divide by N, sorry N क्या है हमारा 12, 12, ठीक है। मैं मैनुअल लिखता हूँ ना यहाँ पे, सही रहेगा। 1 यहाँ पे इक्वल 1 प्लस, हम इसको बोर्ड मास मेथड यूज करते हैं, 13% डिवाइड बाई 12, ये हो गया हमारा। देन हम यहाँ पे करते हैं टाइम 5 मल्टीप्लाई बाई 12, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करता हूँ कि इसका, अ, इस दैट पावर ऑफ दैट, उसके बाद करता हूं मैं कि 5000 मल्टीप्लाई बाय दैट, रिजल्ट आ गया। इसको और तर, एक और एक बार और तरीके से समझाता हूँ आपको मैं, फिर मैं फार्मूला नेस्टिंग के बारे में बात करेंगे। हम करेंगे यहाँ पे वन प्लस ब्रैकेट में लिया डिवाइड बाय बारह, ठीक है, देन मल्टीप्लाई बाय ए किया हमने, then that power of use किया हमने, उसके बाद दैट मल्टीप्लाई बाय पी। अब इसके लिए हमने चार सेल यूज किए, मुझे इसमें बस एक सेल यूज करना है। एक तो हमने मैथमेटिकल कंसेप्ट को फॉलो कर लिया, लेकिन मुझे इस फॉर्मूले को विद इन वन सेल अप्लाई करना है। तो उसके लिए क्या करेंगे कि हम इसको कॉपी करेंगे, कंट्रोल सी, देन यहाँ पे क्या था C ten, C eleven sorry, तो सी इलेवन जहां जहां है वहां वहां हम ब्रैकेट के अंदर इसको पेस्ट कर देंगे इसकी फॉर्मूले को। तो इसका लिंक हट गया। ये क्या है आपका डी इलेवन, हम डी इलेवन के फॉर्मूले को कॉपी करते हैं, एस्केप मार के बाहर आते हैं, फिर जहां पे डी इलेवन है उसके ब्रैकेट में इसको हम पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। फिर इसको कॉपी करते हैं, सिलेक्ट करके कंट्रोल सी, एस्केप मार के बाहर आते हैं, और फिर जहां पे हमारा सी ट्वेल्व है सी ट्वेल्व को ब्रैकेट में रखते हैं और पेस्ट कर देते हैं। अब मुझे इसकी जरूरत नहीं है, मैं इसको डिलीट कर सकता हूं। ये आपका फाइनल रिजल्ट हो गया, अमाउंट, ठीक है। एक तो हम इसमें दो चीजें हमने सीखी, एक तो हमने सीखी कि किस तरीके से हम मैथमेटिकल फॉर्मूले को, जो हमने यहाँ पे प्रिंसिपल कहा है, इस तरह से फॉर्मूले को एक्सेल में अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा हमने सीखा कि फॉर्मूले को किस तरीके से विद इन मर्ज सेल, एक सेल के अंदर मर्ज कर सकते हैं। तो फॉर्मूला मर्जिंग को और अच्छी तरीके से समझाता हूँ, आगे चलिए। आपको एमआरपी निकालना है, मान लीजिए एमआरपी, मान लीजिए कि एक प्रोडक्ट को बनाने में जो कॉस्ट लगा वो कॉस्ट लगा है फिफ्टी रुपीज। अब इसमें क्या करता है मैन्युफैक्चर, क्या करता है फाइव परसेंट के इंटरेस्ट रेट पे डिस्ट्रीब्यूटर को बेच देता है। डिस्ट्रीब्यूटर क्या करता है, उसकी जो खरीद पड़ती है उसका फिफ्टीन परसेंट का इंटरेस्ट रेट लेके किसको बेच देता है, रिटेलर को, सॉरी रिटेलर नहीं, होलसेलर को। होलसेलर क्या करता है, टेन परसेंट है तो मानो कि अपने खरीद का फिफ्टीन परसेंट का रख के किसको बेच देता है, रिटेलर को। रिटेलर ट्वेंटी परसेंट लेके कंज्यूमर को। तो यहाँ पे फाइनली एमआरपी क्या हुआ, तो इसके लिए पहले मैं वन बाय वन करते हैं कि फिफ्टी मल्टीप्लाई बाय फाइव, हमने फिफ्टी का फाइव परसेंट निकाल लिया, देन मैं 50 में 5% की जो रिजल्ट आई थी उसको जोड़ दिया, मतलब कि जो डिस्ट्रीब्यूटर का कॉस्ट पड़ा वो 52.5 पे पड़ा। अब मैं होलसेलर का क्या, क्या करता हूँ, कॉस्ट निकालता हूँ कि 50 का 10% निकाला इसने 52 का, और फिर 52 में इसको जोड़ दिया। सत्तावन रुपीज का किसको, रिटेलर का होलसेलर का खरीद पड़ा, होलसेलर ने बेचा आगे। फिर 57 मल्टीप्लाई बाय 10%, फिर प्लस, फिर आपको यहाँ पे 60 20%, मैंने प्लस कर दिया, माफ कीजिएगा, multiply by 20% and then plus, तो फाइनली 79 रुपीज लगा। तो 50 रुपए का प्रोडक्ट मार्केट में 79 रुपीज में बिकेगा, ठीक है। लेकिन मैं इसके लिए कितना सेल यूज किया, 12 सेल यूज किया। मुझे इसको विद इन वन सेल में करना है। तो चलिए सबका लिंक तोड़ते हैं। इसको हटाना है सबसे पहले, तो इसके लिए यहाँ पे जहां जहां मेरा ए है 5% मैनुअल टाइप कर देते हैं हम, मैनुअल क्या करेंगे, यहाँ पे मैनुअल ही है। फिर यहाँ पे 10%, 15%, 20%, ठीक है, और इसको सिलेक्ट करके डिलीट कर दिया। देन मैं इसको कॉपी करता हूँ, कंट्रोल सी, एस्केप मार के बाहर आया और बी थर्टी टू, बी थर्टी जो है ना हमारा, इस पे इसको पेस्ट कर देता हूँ। देन इसको कॉपी करता हूँ, लेकिन हम ब्रैकेट में लेके पेस्ट करना चाहिए था, ये गलती हमने कर दिया, याद रखिएगा, कभी पेस्ट कीजिए ब्रैकेट में लेके पेस्ट कीजिएगा, ठीक है। इसको कॉपी कीजिए, सी थर्टी को डिलीट कीजिए, ब्रैकेट ओपन पेस्ट, इसको ब्रैकेट क्लोज कीजिए, फिर वापस आइए, इसको कॉपी कीजिए, पेस्ट। आप रिजल्ट देख रहे हैं, रिजल्ट तो चेंज नहीं हो रहा है, ये चीज चेक करते रहिएगा आप, ठीक है। अब मैं इसको डिलीट करने से कोई फर्क पड़ रहा है? नहीं पड़ा फर्क। अब देन इसको कॉपी करते हैं, इसको कॉपी किया, कंट्रोल सी, इसमें कहाँ था आपका बी थर्टी वन ए है ना, इसको ब्रैकेट में रखिए एंड पेस्ट कर दीजिए। फिर इसको कॉपी कीजिए, सी थर्टी वन डिलीट कीजिए, ब्रैकेट में पेस्ट कर दीजिए।
सॉरी मैंने कॉपी करना भूल गया। सिलेक्ट करें, कंट्रोल सी, एस्केप मार के मैंने बाहर किया। देखिए हमने एक छोटी सी गलती की है कि हमें देखा गड़बड़ हो गया ना, छोटी सी गलती यहाँ पे ही है कि बी ट्वेंटी से इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे आपका B twenty seven, B twenty seven, B thirty one यहाँ भी है आपका, दो जगह था। तो मैंने कॉपी पेस्ट जो करना था हमें दो जगह करना था। अब इसको कॉपी करते हैं, क्लिक करके देख लीजिए, लिंक तो नहीं है, नहीं है ना। C thirty one bracket open किए, क्लोज किया, बीच में कर्सर लेके गए और पेस्ट कर दिया। फिर यहाँ पे सी थर्टी वन है, ब्रैकेट ओपन किया, क्लोज किया, बीच में कर्सर लेके गए और इसको पेस्ट कर दिया। ठीक है, फिर हम इसको कॉपी, इसको कॉपी करते हैं, कंट्रोल सी, एस्केप मार के बाहर आते हैं, यहाँ पे कर्सर रखते हैं, ब्रैकेट ओपन क्लोज डिलीट करके और पेस्ट। फिर D thirty one bracket open close, बीच में कर्सर लेके गए, देन पेस्ट, इसको डिलीट कर दो। कोई फर्क पड़ा? नहीं पड़ा। कंट्रोल एक्स कट करके इसके सामने लिख दो। और सबसे बड़ी बात, एक तो इतनी लंबी फॉर्मूला लगाना मुश्किल था, तो इसी तरह से हम फॉर्मूला मर्जिंग करते हैं। जब भी हम बहुत बड़े बड़े फॉर्मूलेज को लिखते हैं तो इसी तरीके से हम उसको आपस में कॉन्करेट करते हैं। एक, एक, एक सेल के दूसरे सेल के रेफरेंसेस में डाल के हम इसका यूज कर सकते हैं। तो जो मैथमेटिकल ऑपरेटर है हमारा, उसको आप बिना किसी फॉर्मूला यूज किए हुए यूज कर सकते हो। मतलब कि आप plus minus divide multiply subtract और पावर का जो फॉर्मूला है वो फॉर्मूला बिना एक्सेल के फॉर्मूले को यूज किए हुए आप टाइप कर सकते हो और मैथमेटिक किसी भी तरह की मैथमेटिकल कंसेप्ट को फॉलो कर सकते हो। तो आगे चल के इसमें आपको जैसे कि बहुत सारे ऐसे फॉर्मूलेज मिलेंगे जिसमें मैथमेटिकल कंसेप्ट होंगे, जिसके लिए आ, बहुत सारे ऐसे आ, आपको काम मिलेंगे जिसके लिए फॉर्मूला बना ही नहीं है। उस सिचुएशन में आप इस तरह की मैथमेटिकल कंसेप्ट को यूज करके अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। क्लियर है? कोई डाउट इसमें?
तो अभी आपको आगे बढ़ने से पहले थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी चाहिए। मतलब कि आप लोग मुझे कम से कम 10 मैथमेटिकल फॉर्मूला को एक्सेल में यूज करके दिखा सकते हो। पाँच छः तो आपको इसमें ही हो जाएंगे, इंटरेस्ट में ही हो जाएंगे। प्रिंसिपल निकालना, अमाउंट निकालना, रेट निकालना, टाइम निकालना, सारे फॉर्मूले थे। तो इस तरह के फॉर्मूले अगर आपके पास नहीं है तो कोई भी मैथमेटिकल बुक उठाओ या नेट पे ढूंढ लो, आपको मिल जाएगा। ऐसी कैलकुलेशन करके मुझे दो एक्सेल के ऊपर, तभी मैं आगे लॉजिकल फार्मूला से स्टार्ट करूंगा। कल का जो टॉपिक हमारा होगा वो होगा लॉजिकल फार्मूला, और आपको नेक्स्ट क्लासेस में आपको लॉजिकल फार्मूला पढ़ाएंगे। ठीक है सर? अरुण जी, जय जी,
ठीक है सर।
तो मुझे आ, कल मैं आपको लॉजिकल फार्मूला स्टार्ट करूंगा, उससे पहले आप लोग मुझे इसका कैलकुलेशन करके देखिए। तो मिलते हैं कल सेम टाइम। अब विकास क्यों नहीं आया आज?
पता नहीं सर, मैसेज तो करा था।
मुझे ये मैसेज किया था मीटिंग आईडी भेज दो।
देखता हूँ आपका।
ठीक है, मिलते हैं कल सेम टाइम। Okay bye.